लोगों ने गाड़ी नहीं चलाई है। जो लोग बोल रहे हैं ग्रैंड विटारा अंडर पावर्ड है, सिर्फ नीचे कमेंट में लिख देते हैं और चार लोग नए आके भी वहीं देख के पता कर लेते हैं। आप एक बार गाड़ी को चला के देखो। Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope बहुत ही बढ़िया होंगे। सबसे पहले लोकेशन देख सकते हो कितनी गजब की है। मतलब यार एक लोकेशन पे शूट करके मैं बहुत बोर हो गया था, तो मैंने सोचा आपके लिए अलग लोकेशन लाई जाए। आज मैं मेरी ग्रैंड विटारा डेल्टा पर ओनरशिप एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ, जैसा कि वन मंथ कंप्लीट हो चुका है। ग्रैंड विटारा मेरी चॉइस क्यों रही, क्या माइलेज देती है, लॉन्ग ड्राइव एक्सपीरियंस कैसा है, ओवरऑल सारी बातें करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। एंड जैसा कि मैं लोगों के ओनरशिप रिव्यू करता हूं, बट आज मैं खुद की गाड़ी का डाल रहा हूं, तो क्वेश्चन भी मैं खुद को ही करूंगा, आंसर मैं दूंगा। बट आप में से कोई ग्रैंड विटारा लेने का प्लान कर रहा है तो बहुत ही वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, सारी बातें कवर करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। So let's start the video. तो सबसे पहले क्वेश्चन ये आता है कि ये कौन सा वेरियंट है, ऑन रोड प्राइस क्या पड़ी एंड वेटिंग कितनी थी। तो गाइज ये डेल्टा वेरिएंट है, जिसे आप सेकंड बेस वेरिएंट बोल सकते हो। चार वेरिएंट आते हैं, Sigma, Delta, Zeta and Alpha. So Delta variant है ये। इसकी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो विद एसेसरीज, मतलब मैंने इसमें एलॉयज लगवाए टॉप वेरिएंट वाले, एलॉयज एंड एक्सटेंडेड वारंटी मिला के मुझे पड़ी थी fourteen lakh fifty three thousand rupees on road. And waiting की बात करें तो मैंने सारी डीलरशिप्स पे पूछी, कम से कम छः महीने की इस गाड़ी पे वेटिंग है। बट मेरे थोड़े पर्सनल कॉन्टैक्ट के कारण और जितनी मतलब मैं लगा सकता था कि यार मेरे को जल्द से जल्द गाड़ी चाहिए थी, तो पाँच दिन में गाड़ी आ गई। अब नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आता है कि यार ग्रैंड विटारा मेरी चॉइस कैसे बनी। इतने ऑप्शंस थे इंडियन मार्केट में, स्पेशली आप मिड साइज सेगमेंट में देखोगे तो सबसे टॉप सेलिंग कार है Hyundai Creta and Kia Seltos. तो फिर Kia Seltos, Hyundai Creta, then उसके बाद फोक्सवैगन, टाइगन, स्कोडा कुशाक, ये सारे ऑप्शन होने के बावजूद मेरी ग्रैंड विटारा चॉइस कैसे बनी। तो देखो, जब से मैंने कार लेने का प्लान करा था ना, मतलब जब से मेरी कार लेने की ड्रीम थी, मेरा एक ही ऑप्शन दिमाग में था, वो है क्रेटा ब्लैक कलर डीजल। तो मेरा पहले से वही प्लान था। बट जब ग्रैंड विटारा लॉन्च हुई ना, इसके लुक्स देख के मतलब मेरा पहले ही इस गाड़ी को लेने का माइंडसेट बन चुका था। फिर मैंने एक चीज़ और सोची कि नहीं यार क्रेटा डीजल की पावर की बात ही अलग है, माइलेज भी वो बाईस तेईस आराम से देती है। फिर मैंने रिसर्च करी तो पता लगा कि यार ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में क्रेटा एंड सेल्टॉस दोनों के नए मॉडल्स आ रहे हैं। तो मुझे कहीं ना कहीं एक ऐसा मॉडल चाहिए था कि यार जो लेटेस्ट रहे, ऐसी कार चाहिए थी जो लेटेस्ट रहे। एंड ये मैंने लेटेस्ट में ले ली है, तो कहीं ना कहीं पाँच से सात साल ये आउटडेटेड नहीं रहेगी। एंड जैसा कि सिटी की मेरी पहली कार है तो एक वो चीज़ थी, एंड मारुति का ट्रस्ट तो आपको पता ही है। नेक्स्ट बात करते हैं कि मुझे माइलेज कितना दे रही है city as well as highways पे। तो जैसा कि बहुत से लोग बोलते हैं कि यार फर्स्ट सर्विस के बाद माइलेज बढ़ जाता है, तो आप जितनी भी कार्स देखोगे ना सबकी वन ईयर या टेन थाउजेंड किलोमीटर्स पे ऑयल चेंज होता है। तो जो मेरे पहले दिन से माइलेज दे रही है आज तक, वो मैं आपको बताऊंगा। एक मेरा लॉन्ग ड्राइव टूर हुआ था शिरडी का, जहाँ पर मैंने actual tank to tank mileage test करा था और सारी कंडीशंस में कार को ड्राइव करा था और सब मिला के मतलब हंड्रेड की स्पीड पे क्रूज करके, एटी पे क्रूज करके, बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक मिला के ओवरऑल मुझे बीस से इक्कीस के बीच में माइलेज दिया था बीस पॉइंट टू का। लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जो पेजेस में मेरे को मेंशन करा है, मतलब मेरा पूरा आपको शॉर्ट में देखने को मिल जाएगा। बीस से इक्कीस का माइलेज आपको हाईवेज पे इजीली देने वाली है। एंड अगर सिटीज में देखेंगे तो आपको अगर एक्सट्रीम भी ट्रैफिक आ जाता है ना तो थर्टीन फोर्टीन, बाकी फोर्टीन से फिफ्टीन तो अभी मुझे फिलहाल में सिटी ट्रैफिक में दे ही रही है। राइट गाइस, अब बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। देखो तीसरी लोकेशन में बदल के आया हूँ because कुछ ना कुछ तो नॉइज आ ही रहा है कहीं ना कहीं। अब मेन बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो जैसा कि स्कोडा एंड फोक्सवैगन को फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल चुकी है, वो गाड़ियां तो मेरे लेने का प्लान ही नहीं था। जहां तक की बात आती है ग्रैंड विटारा की, जैसा कि मैं बताया क्रेटा सेल्टॉस एक ऑप्शंस थे, बट उनको भी फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग नहीं मिली है। अब ग्रैंड विटारा के बारे में मैंने स्टडी करी तो मुझे पता लगा कि ये ब्रीजा के प्लेटफॉर्म पे बनी है, global C platform, and Brezza को वैसे ही चार स्टार सेफ्टी रेटिंग मिल चुकी है। तो मतलब बिल्ड क्वालिटी से रिलेटेड तो मेरे को कोई भी दिक्कत नहीं थी because mileage भी इतना अच्छा था एंड लुक्स इसके देख के तो यार मतलब फर्स्ट इंप्रेशन में मेरे को ये गाड़ी पसंद आ गई। तो नेक्स्ट बात करते हैं इसके ड्राइविंग एक्सपीरियंस की city as well as highways पे। तो गाइस देखो ये गाड़ी इतनी बड़ी है ना, जैसा कि आप लेंथ में देखोगे क्रेटा सेल्टॉस सबसे बड़ी है, बट मुझे चलाने में कभी ऐसा नहीं लगा कि यार मेरा व्यू कहीं ब्लॉक हो रहा है। ओवरऑल काफी बढ़िया इसका व्यू है। ए पिलर जो है थोड़ा सा ब्लाइंड स्पॉट बन जाता है, बट आप सारी गाड़ी देखोगे ना तो उसमें इतना तो ब्लाइंड स्पॉट रहता ही है। बाकी ओवरऑल इसकी जो विंडशील्ड है, साइड ग्लासेस है इतने बड़े, तो चलाने में कोई भी दिक्कत नहीं आती। जहाँ तक कि सस्पेंशन की बात है, front as well as rear काफ़ी सॉफ्टर साइड रखे गए हैं, तो अनसर्टेन ब्रेकर्स जो है ना, जैसा कि सेवनटीन इंचेस के व्हील्स मिल जाते हैं। तो मुझे ऐसा चलाने में मैं साढ़े चार सौ किलोमीटर जाना आना, मतलब ओवरऑल थाउजेंड किलोमीटर का टूर था, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई। अब नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, वन पॉइंट फाइव लीटर का स्मार्ट हाइब्रिड इंजन मिलता है। बहुत से लोग बोलते हैं कि यार ब्रीजा वाला इंजन है, पावर लैग है। अब मैं आपको एक चीज इसके पीछे बताना चाहूंगा कि यार आप पर्सनली इस कार को चलाओगे ना, पावर टू वेट रेशो जो है ना वो मारुति का बेस्ट है। मतलब सारी गाड़ी में देख लोगे आप। जैसे अगर बहुत सारे व्यूअर्स ड्रैग रेस वीडियोस देखते होंगे तो आपने देखी होगी स्विफ्ट सारी गाड़ियों को पीछे छोड़ देती है। मेन वही चीज है पावर टू वेट रेशो। इस गाड़ी को अगर आप चला रहे हो ना, आप रेड लाइन पे चला के देखो, पाँच छह हजार आर पी एम पे चलाओ, आपको लगेगा क्या पावर दी है। मतलब गाइज यार पावर से रिलेटेड मेरे को बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता लैक ऑफ पावर, मतलब बहुत अच्छी पावर है। जो भी लोग बोलते हैं ना, लोगों ने गाड़ी नहीं चलाई है, जो लोग बोल रहे हैं ग्रैंड विटारा अंडर पावर्ड है, सिर्फ नीचे कमेंट में लिख देते हैं और चार लोग नए आके भी वहीं देख के पता कर लेते हैं। आप एक बार गाड़ी को चला के देखो, आपको मतलब देखो डीजल इंजन तो अलग ही हो जाता है, but petrol one point five litre ये इंडिया में मिड साइज एस यू वी में देखा जाए तो यही ऐसी गाड़ी है जो आपको इतने अच्छे पेट्रोल में पावर देने के साथ साथ अच्छा माइलेज देगी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मैंने कौन सी एसेसरीज लगवा ली या फिर मैं इन फ्यूचर क्या प्लान कर रहा हूँ। सो एसेसरीज की बात करें तो शोरूम से तो मैंने एक ही एसेसरी लगाई है, वो है इसके टॉप वेरिएंट वाले एलॉय व्हील्स। यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि फिफ्टी थ्री थाउजेंड रुपीज की कॉस्टिंग आई। अब सीट कवर, साइड के जो अपने गार्ड्स रहते हैं, उसके बाद डोर वाइजर, कुछ भी मैंने नहीं लगाया because showroom में बहुत ही हाई प्राइस है। माना शोरूम में क्वालिटी अच्छी मिलती है बट उतनी डबल कीमत लग रही थी। सीट कवर में मुझे लग रहे थे दस हजार रुपए। तो ये सारी चीजें मैं आफ्टर मार्केट कराने वाला हूँ। और इन फ्यूचर मॉड्स की बात करें तो दो तीन मॉड्स मैंने सोच के रखे हैं। सबसे सबसे मेन चीज़ तो है यार इसका रूफ मेरे को ब्लैक कराना है, पूरा ग्लॉसी ब्लैक इसका रैप कराने वाला हूँ। क्रेटा का हॉर्न इंस्टॉल कराने की इच्छा है। इसके जो हेडलैम्प्स है वो भी मेरे को अपग्रेड करना है, because मैं लॉन्ग ड्राइव पे गया था ना, तो नाइट में इसके जो हेलोजन हेडलैम्प्स है इतना पावरफुल रिस्पॉन्स नहीं है, तो इसलिए मैं एल ई डी प्रोजेक्टर इसमें अपग्रेड कराने वाला हूँ। बात करते हैं सर्विस एक्सपीरियंस की, तो देखो यार गाइस फर्स्ट सर्विस एक्सपीरियंस मेरा तो अच्छा नहीं रहा था, बट मैं नेक्सा के लिए ऐसा नहीं बोलूंगा because Maruti की सर्विस काफ़ी अच्छी है, बट वो डीलरशिप टू डीलरशिप वेरी करती है। सेकंड सर्विस दूसरी डीलरशिप से कराऊंगा और फिर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब वीडियो को कंक्लूड करते हैं कि यार मैं व्यूअर्स को क्या सजेस्ट करूंगा, आपको ये कार लेना चाहिए कि नहीं। अगर आप एक मिड साइज एस यू वी लेने का प्लान कर रहे हो इन the year twenty twenty two या ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, तो ये आपके लिए one of the best choice रहने वाली है, because सबसे पहले तो यार आप इसके लुक्स देख सकते हो, क्या नेक्स्ट लेवल रोड प्रेजेंस देती है। एंड जब भी मैं इस कार को ड्राइव करता हूँ ना, मतलब पूरा एक बिग साइज एस यू वी वाला फील देती है, because bonnet का व्यू पूरा गजब का आता है। आप इस गाड़ी के लिए फॉर श्योर जा सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। कुछ भी Grand vitara से रिलेटेड कंटेंट चाहिए हो तो एक बार मुझे कमेंट में आप सजेस्ट कर सकते हो।